अब एक बड़ी रोचक खबर यह है, एक नेताजी के साथ कह लीजिए तो गच्चा हो गया। गच्चा कैसे हो गया? एक अपने यहाँ नेताजी हैं सेठ साहब, बड़ी बड़ी इमारतें बनाते हैं, बड़ी बड़ी कोठियां बनाते हैं और बड़े बिल्डर हैं। पहले SamajwadiParty में रहे, वहां से फिर वो भाजपा में आए और इन दिनों उनके सितारे बुलंद हैं। वो लगातार देश के उच्च सदन के सदस्य बनते रहे हैं। लेकिन सियासत में सबसे ऊंचे माले पर पहुंचकर भी सेठ साहब की इच्छाएं कुछ ना कुछ तो रहती ही हैं। अब ये जरूर है कि भाई जिस लिफ्ट से वो आए थे ऊपर तक, उन्होंने वो लिफ्ट छोड़ दी, भगवा वाली लिफ्ट में बैठ गए। पिछले दिनों उनके साथ एक वाकया हो गया। वाकया कोठी से जुड़ा हुआ मामला है, बंगला से जुड़ा हुआ मामला है। चूंकि संजय सेठ राज्यसभा के सांसद हैं उत्तर प्रदेश के, उन्हीं के नाम के एक मंत्री केंद्र में हो गए हैं संजय सेठ। वो भी झारखंड से हैं, रांची से वो जीते हैं। अब दोनों का नाम एक है। एक बिल्डिंगों के निर्माण का, कोठियों के निर्माण का विशेषज्ञ भी है, एक खांटी राजनीतिज्ञ है, वो केंद्र में रक्षा राज्य मंत्री बन गए हैं। संयोग से उनको देश की राजधानी में जो सरकारी बंगला आवंटित होना था, वो चिट्ठी नाम के भ्रमवश लखनऊ आ गई। जब वो चिट्ठी लखनऊ आ गई तो यूपी के अधिकारियों ने समझा कि भाई ये लखनऊ यूपी वाले संजय सेठ हैं, इनको बंगला देना है। उनको फोन गया, सूचना पहुंची कि साहब आपके लिए दिल्ली से लिखकर आया है कि आपको एक बंगला दिया जाए। तो वो उन्होंने भी हजारों बंगलों का जो मालिक है उसने स्वीकार कर लिया कि भाई सरकारी बंगला, उसका आनंद कुछ और हो, वो भी राजधानी लखनऊ में। उन दौड़ के चले आए तुरंत कि हाँ हाँ बिल्कुल हमको बंगला मिलना चाहिए। फिर भाई राज संपत्ति विभाग में कोठी वोठी खोजी जाने लगी। उनको उम्मीद जगी थी कि जो पत्र आया है वो उन्हीं का होगा, देश की सरकार ने शायद उन पर मेहरबानी की होगी। लेकिन अचानक से जब कोठी देने की व्यवस्था शुरू हुई तो लोगों ने कहा भाई सांसद को हम राज्य में बड़ी कोठी दे नहीं सकते। तो ये दिल्ली से पूछताछ हो गई तो पता लगा भाई ये यूपी वाले संजय सेठ के लिए नहीं है, ये तो झारखंड वाले संजय सेठ के लिए है, जिनको दिल्ली में कोठी देनी है, यूपी से कोई लेना देना नहीं, वो चिट्ठी आप वापस भेज दीजिए। अब इतना सुनने के बाद सेठ साहब का मन निराश हो गया। हालांकि उन्होंने हार नहीं मानी कि भाई चिट्ठी जब यहाँ आई है तो बंगले की व्यवस्था करो।
लेकिन समझाया गया भैया ये रक्षा राज्य मंत्री वाली चिट्ठी है जो संजय सेठ है उनकी है, नाम के भ्रम के चलते वो यूपी आ गया है। ऐसे बहुत सारे पत्र आ जाते हैं। अब आप राज्य संपत्ति विभाग पर दावा ठोकेंगे, दबाव बनाएंगे, बंगले की व्यवस्था करो, हम कहाँ से कर पाएंगे। लेकिन बताते हैं कि सेठ साहब की जो इच्छा थी कि भाई जब चिट्ठी आ गई तो हमें बंगला दे दो, और उनका कुछ इशारा अभी तक विक्रमादित्य मार्ग पर कुछ बंगले खाली भी पड़े हैं, अच्छे हैं, भारी भरकम हैं, अगर वहाँ मिल जाए तो फिर उनका और भौकाल बढ़ जाएगा। और महत्वपूर्ण बात तो ये भी है कि जो खाली बंगले विक्रमादित्य से, उसमें से एक उनके गुरु पुराने वाले, उनका भी बंगला है। नाम के फेर में पड़े सांसद जी की उम्मीदें टूट गई। अब कोई बिल्डर का मामला होता, किसी प्राधिकरण का मामला होता, टाउनशिप का मामला होता, तो सेठ साहब इतने सक्षम थे कि वो यूपी में निर्णय बदलवा लेते। लेकिन चूंकि ये केंद्र का मामला था, दिल्ली का मामला था, उनके बस में नहीं था, तो लिहाजा फिर उनको मन ममोस के रहना पड़ा। तो फिलहाल अब लखनऊ वाले संजय सेठ नहीं, दिल झारखंड वाले संजय सेठ के लिए बंगला दिल्ली में तैयार हो गया है।